नमस्कार साथियों, मैं Rahul Kumar Choudhary और मैं आज ये कंप्यूटर का चौथा क्लास लेकर के आया हूँ, जिसमें कुल 25 प्रश्न होंगे, जो कि यूपीपीसीएल की एग्ज़ाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। और यूपीपीसीएल में जो फर्स्ट पेपर होगा वो कंप्यूटर से 50 क्वेश्चन उसमें आएँगे, जिसमें स्टूडेंट को 20 क्वेश्चन बिल्कुल सही होना अनिवार्य है। और अगर किसी स्टूडेंट्स के फर्स्ट पेपर में यानी कि कंप्यूटर में 20 प्रश्न सही हो जाते हैं तो उसकी दूसरी पेपर चेक की जाएगी। तो हम आज का क्लास स्टार्ट करते हैं और इसमें मैं देखता हूं कि किस तरह से क्वेश्चन दिया गया है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्लास है, आप इसे इग्नोर ना करें और इसे आप देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें। अगर आप, आप हमारे पहले से सब्सक्राइबर्स हैं तो आप इसको बिल्कुल पूरा वीडियो ज़रूर देखें। तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो प्रश्न है, आप यहाँ पे ध्यान दें, सबसे पहला जो प्रश्न है इसमें एम एस वर्ड 2016 में वर्ड के नीचे रेड लाइन से क्या आशय है। आप देखते होंगे कोई भी वर्ड लिखते होंगे तो उसमें जो वर्ड लिखने के तत्पश्चात जो है उसमें उसके अंदर में रेड लाइन आ जाती है, इसका क्या मतलब हो सकता है। तो आप देखो ऑप्शन ए है स्पेलिंग एरर, ऑप्शन बी है ग्रामर एरर, ऑप्शन सी जो है टाइपिकल एरर और ऑप्शन डी जो है सिस्टम एरर। आप देखो ग्रामर एरर जो होगा वो ग्रीन कलर में आएगा, ग्रामर एरर जो होगा वो ग्रीन कलर में आएगा और इसमें जो स्पेलिंग एरर है वो रेड कलर में आएगा। तो इसका ऑप्शन ए जो होगा ये सही आंसर हो जाएगा, option A. Option A spelling error होगा अगर रेड कलर आता है तो, अगर ग्रीन कलर आता है तो ग्रामर एरर होगा। तो चलिए मैं अगले क्वेश्चन की ओर चलता हूँ। Next question, M S Excel 2016 में सेल को कैसे नामित किया जाता है। देखिए सेल को नामित करने के लिए आपको क्या है कि किसी भी सेल का नाम किस तरह से होगा, तो उसमें आपको एक देखने का मिलेगा कि एक अल्फ़ाबेट कोई लेटर होता है, दूसरा एक न्यूमरिक कोई नंबर होता है। ठीक है, तो अल्फ़ा और न्यूमरिक के द्वारा ही इसका नामित किया जाता है। तो इसमें अल्फ़ा न्यूमरिक जो है सही आंसर हो जाएगा। तो इसका सही उत्तर जो होगा अल्फ़ा न्यूमरिक होगा। Option C is the correct answer. तो किसी सेल को यानी कि जो होम सेल को दिखाना है तो हम कैसे दिखाते हैं, ए और वन ऐसे दिखाते हैं। बी, बी ग्रुप के सेल को कैसे दिखाते हैं, बी वन, ठीक है। और जैसे मान लो कि ए सिक्सटीन ये सोलहवां सेल होगा, ए ग्रुप का सोलहवां सेल होगा, तो इस तरह से हम दिखाते हैं। तो आई होप आप इस तरह से सेल को समझ सकते हैं। पहला जो उसका लेटर होगा वो कैप, जो अल्फ़ाबेट होगा और दूसरा जो होगा वो न्यूमेरिकल होगा।
नंबर होगा। तो इस हिसाब से आपका ये सही हो जाएगा। तो चलिए हम दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं और हम कोशिश करते हैं कि क्वेश्चन को अधिक से अधिक एक्सप्लेन करें। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलें। तीसरा क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे ध्यान से देखेंगे। तीसरा जो क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल में भिन्नात्मक संख्या तीन बटे चार अंकित करने पर परिणाम होगा। देखो तीन बाय चार, इसका क्या मतलब होता है? देखो एक दिनांक के रूप में, एक फॉर्मूले के रूप में, एक टेबल के रूप में, एक आर्ट के रूप में। देखो आप एम एस एक्सेल में अगर तीन और ऑब्लिक चार लिखते हैं तो इसका मतलब होता है तारीख। क्या होता है इसका मतलब? तारीख। इसीलिए इसमें एक दिनांक के रूप में हम इसको दिखा सकते हैं, तो इसीलिए ऑप्शन ए जो हो जाएगा ये आपका क्या होगा, सही होगा, ऑप्शन ए। ठीक है, तो ये आपका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आप ध्यान दें। नेक्स्ट क्वेश्चन, एमएस वर्ड 2016 में निम्नलिखित में से कौन सामान्यतः क्विक एक्सेस कमांड के लिए उपयोग की जाती है? देखिए एक क्विक एक्सेस कमांड होता है जिसमें से आप कोई भी टूल तुरंत आप वहाँ से ले सकते हैं और कोई भी वर्क कर सकते हैं। तो ये जो होता है कहाँ होता है और किस तरह से करते हैं, तो इसमें जो है एक छोटा सा टूल बार होता है जिसका नाम है menu tool bar. M S Word 2016 में आपको देखने को मिल जाएगा और वहीं पे होता है क्विक एक्सेस टूल बार, और वहाँ से आप कोई भी जो है आप टूल्स लेकर के और क्विक काम कर सकते हैं, इसीलिए उसको quick access tool bar command जो है वहाँ पे देखने को मिलेगा। इसलिए ऑप्शन ए जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हम चलते हैं next question. M S Word में निम्न में से फाइल टैब कौन सा विकल्प मौजूद नहीं है? देखिए एम एस दो हज़ार सोलह में क्या-क्या हो सकता है फाइल टैब में, वो आपको देखना है। तो आप देखो इसमें फाइल टैब में आपको देखने को मिलेगा सेव एज देखने को मिल सकता है, और इन्फो ये भी देखने को मिल सकता है, एग्जिट ये भी देखने को मिल सकता है। फॉन्ट आपको फाइल टैब में नहीं मिलेगा, फाइल टैब में आपको फॉन्ट देखने को नहीं मिलेगा। इसलिए ऑप्शन डी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा कि फाइल टैब में फॉन्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। चलिए आगे की ओर चलते हैं। एम एस वर्ड 2016 में कौन सा विकल्प पहले से सेव किसी डॉक्यूमेंट को अन्य फॉर्मेट्स, लोकेशन तथा पुनः से पुनः सेव करने की सुविधा प्रदान करता है? देखिए इसमें जो है एक कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें कि आप किसी भी सेव अगर किया हुआ डॉक्यूमेंट है आप उसको पुनः सेव करेंगे तो उसमें से आपका लोकेशन, फॉर्मेट्स सारे चेंज कर सकते हैं, आपको उसमें सुविधा दी रहती है। तो वो ऑप्शन है सेव एज, सेव एज होता है वो ऑप्शन। तो सेव एज आप देखें option C number correct answer हो जाएगा। तो option C is the correct answer आप इसमें देख सकते हैं। आगे चलते हैं।
आगे चलते हैं इसमें क्वेश्चन आगे की ओर। निम्न में से कौन सा एक्सटेंशन नेम ग्राफिक्स फ़ाइल को नहीं दिखाता है? देखिए, जब भी आप कोई फ़ाइल सेव करते हैं उसका कुछ ना कुछ एक्सटेंशन होता है। तो इसमें जो है G dot G I F जो होता है एक पिक्चर को सेव करने के लिए होता है, डॉट जी पी ई जी ये भी पिक्चर के लिए होता है, डॉट बी एम पी ये भी पिक्चर के लिए होता है। और ये जो है option D number dot P D F जो होता है ये कोई एक्सटेंशन वैसा नहीं है, ग्राफिक्स फाइल के लिए एक्सटेंशन नहीं है, तो इसीलिए ऑप्शन डी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आप ऑप्शन डी की ओर जाएँ और ये आपको करेक्ट आंसर मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे इसमें आपको कथन एक और कथन दो दिया गया है और इस कथन के माध्यम से आप देखें तो इसमें क्या होता है, कंप्यूटर एक मूक यानी डम्ब मशीन है, यानी कि कुछ बोल नहीं सकता, कंप्यूटर का कोई आईक्यू नहीं होता। तो इसमें देखिए ऑप्शन ए है कि दोनों कथन गलत है, ऑप्शन बी है दोनों कथन सही है, ऑप्शन सी है कथन एक सही है और कथन दो गलत है, और ऑप्शन डी है कथन एक गलत है कथन दो सही है। तो इसमें से क्या आंसर हो सकता है, तो आप इसमें ध्यान देंगे। इसमें देखिए कंप्यूटर एक मूक डम्ब मशीन है लेकिन इसका कोई आईक्यू नहीं होता, ऐसा गलत है। कथन एक तो सही है कि वो मूक या डम्ब होता है, लेकिन कंप्यूटर का कोई आईक्यू नहीं होता, ये गलत है, क्योंकि कंप्यूटर का आईक्यू होता है तभी तो वो गलत है और सही की पहचान करता है। तो ऑप्शन सी नंबर जो होगा, सॉरी, कंप्यूटर का कोई आईक्यू नहीं होता, वो हम लोगों के आईक्यू से ही चलता है, हम लोग जैसा सवाल डालते हैं उस तरह से वहाँ से आंसर होता है, इसलिए कथन, दोनों कथन जो है इसका सही होगा। इसीलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑप्शन बी जो है वो आपका सही होगा, option B is the correct answer. तो ऑप्शन बी की ओर जाएँ और आपको यहाँ पे होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कंप्यूटर का हार्डवेयर नहीं है। देखिए कंप्यूटर का हार्डवेयर क्या हो सकता है, तो आप इसमें देख सकते हैं कि जो कंप्यूटर का हार्डवेयर जो है कीबोर्ड हो सकता है, प्रिंटर भी हो सकता है, स्कैनर भी हो सकता है। तो एम एस विंडो जो है एक सॉफ्टवेयर है, वो हार्डवेयर नहीं है, इसीलिए इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो सही हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं ऑप्शन डी जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर। तो ऑप्शन डी की ओर जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कंप्यूटर पर उपलब्ध हार्ड ड्राइव स्पेस का पत्ता पता करने की शॉर्टकट की क्या है। हार्ड ड्राइव का जो अगर पता करना है तो उसके लिए शॉर्टकट की क्या है। देखिए अगर कंप्यूटर पे उपलब्ध हार्ड ड्राइव क्या-क्या है, इसके लिए आपको क्या करना होगा, एक शॉर्टकट की होता है जिसको हम विंडोज़ प्लस ई कर सकते हैं, Windows plus E. Option A जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, option A is the correct answer. तो चलिए आगे की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंक ऑपरेटिंग सिस्टम आईओएस का विकसित किया गया है, किसके द्वारा ये विकसित किया गया है? इसमें कंपनी का नाम बताना है। ऑप्शन ए है माइक्रोसॉफ्ट द्वारा, ऑप्शन बी है एप्पल द्वारा, ऑप्शन सी है गूगल द्वारा, ऑप्शन डी है मोजिला द्वारा। ऑप्शन बी जो है एप्पल द्वारा इंक, इंक ऑपरेटिंग सिस्टम विकसित किया गया है। तो आप ऑप्शन बी की ओर जाएँ और ये आपका क्या होगा, सही उत्तर होगा। और इसमें आप ऑप्शन बी की ओर जाएंगे, आंसर होगा इसका एप्पल। तो एप्पल सही उत्तर होगा। एप्पल ने आईओएस को विकसित किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, फाइल के साथ आपको डी अनुपात U P P C L take two thousand twenty two dot P D F में U P P C L है, इसका क्या मतलब होता है? तो ये ऑप्शन ए है ड्राइव का नाम है, ऑप्शन बी है टॉप लेवल फोल्डर है, ऑप्शन सी है सब फोल्डर है, ऑप्शन डी है एक्सटेंशन सहित फाइल का नाम है। तो इसमें जो है एक टॉप लेवल फोल्डर है, ये टॉप लेवल का फोल्डर है यूपीपीसीएल के का। तो इसका जो हो जाएगा आंसर ऑप्शन, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। Option B is the correct answer. Next चलते हैं क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा समूह प्रचलित एंटीवायरस का है? इसमें देखिए, इसमें से कोई एक समूह है जो एंटीवायरस का समूह है, तो इसमें कौन सा होगा? ऑप्शन है Chrome, Safari, Firefox, option B है गूगल, we, option C है Windows, Unix, Linux, option D है नॉर्टन, क्विकविल, अबीरा। तो इसमें जो है ऑप्शन डी हो जाएगा नॉर्टन, क्विकविल, अबीरा, केस परसकी, ये सब क्या है कि एक एंटीवायरस का समूह है। आप ऑप्शन डी की ओर जाएं, ये आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। यदि कंप्यूटर फाइल प्राप्त कर रहा है तब उसे कहा जा सकता है, क्या कहा जा सकता है? सर्वर, क्लाइंट, होस्ट और ऑबनर। तो उसको आप क्लाइंट के रूप में देख सकते हैं। ऑप्शन बी जो है उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आप ऑप्शन, ऑप्शन बी की ओर जाएं तो ऑप्शन बी है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें आप इस वीडियो में आपको 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलने वाले हैं, तो आप इसको ध्यानपूर्वक इस क्लास को पूरी तरह से देखें।
जब एक डिवाइस जो एनालॉग इंफॉर्मेशन को डिजिटल में और तथा डिजिटल को एनालॉग में परिवर्तित करता है तो उसको क्या बोलते हैं? अब देखिए, एक जो डिवाइस है उसका नाम है मॉडेम। मॉडेम क्या करता है? एनालॉग इंफॉर्मेशन को डिजिटल में और डिजिटल को एनालॉग में परिवर्तित करता है। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, आपको जो है ऑप्शन ए की ओर जाएँ। मॉडेम जो है एक डिवाइस है जो एनालॉग को डिजिटल, डिजिटल को एनालॉग में परिवर्तित करता है। तो option A is the correct answer, आप ऑप्शन ए की ओर जाएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें कथन पर आधारित क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? अब ये क्वेश्चन, ऐसा क्वेश्चन अब ज़्यादा पूछने लगा है, तो ऐसा क्वेश्चन तीन चार आपको देखने को मिल ही जाएगा। पचास में से चार पाँच क्वेश्चन ऐसा होगा जो आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। पिक्चर क्वालिटी के संबंध में एचडी में डी से आशय डिफिनेशन है और इंटरनेट में, इंटरनेट टेक्नोलॉजी में फोर जी में जी से आशय जनरेशन है। तो ये क्या है? ना तो कथन एक ना ही कथन दो असत्य है। ठीक है, ऑप्शन ए ना तो कथन एक असत्य है ना तो कथन दो असत्य है। एच डी में डी का डेफिनेशन ही होता है। एच डी का मतलब होता है हाई डेफिनेशन और फोर जी में होता है फोर्थ जनरेशन, कंप्यूटर के मतलब इंटरनेट टेक्नोलॉजी के फोर्थ जनरेशन। तो <clears throat> दोनों कथन बिल्कुल सत्य है, असत्य नहीं है, और ये दोनों कथन बिल्कुल सत्य है। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन ए की ओर जाएँ, ऑप्शन ए की ओर आप जा सकते हैं। तो option A is the correct answer. तो चलें आगे की ओर। सीधे तौर पर एक जीमेल में एक अटैचमेंट फाइल डैश से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो कितने एमबी से अधिक नहीं होनी चाहिए जीमेल में अटैचमेंट? तो आप इसको ध्यानपूर्वक देखें। इसमें देखिए, कोई भी आप अगर जीमेल करते हैं तो उसमें 25 एमबी से ज़्यादा अटैचमेंट नहीं होनी चाहिए। इसका जो है ऑप्शन सही होगा जो वो option C is the correct answer. Option C क्या है? करेक्ट है। 25 एमबी से ज़्यादा अटैचमेंट नहीं होनी चाहिए और अगर 25 एमबी से ज़्यादा अटैचमेंट है तो वो पहले आपका अगर कंप्यूटर से कर रहे हैं तो सबसे पहले वो गूगल ड्राइव में अपलोड होता है और फिर वहाँ से वो आपको सेंड करता है। अगर मोबाइल से करते हैं तो 25 एमबी से ज़्यादा कर ही नहीं सकते, 25 एमबी से ज़्यादा अटैचमेंट आपका जाएगा नहीं, इसीलिए आप 25 एमबी तक ही भेज सकते हैं। तो option C is the correct answer. आप ध्यानपूर्वक देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्चुअल बैंकिंग क्या है? वर्चुअल बैंकिंग, देखिए, ऑप्शन ए है इंटरनेट पर बैंक का उपयोग करना, कागज़ पर बैंक का उपयोग करना, केवल काल्पनिक रूप से बैंक का उपयोग करना, पीओएस पर एटीएम का प्रयोग करना। इसमें देखिए, इंटरनेट पर जो आप बैंकिंग का उपयोग करते हैं तो उसको बोलते हैं वर्चुअल बैंकिंग। तो ऑप्शन ए की ओर जाएँ, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। अगर आप बैंक वर्चुअल बैंकिंग का यूज कर रहे हैं इंटरनेट पर तो वो वर्चुअल बैंकिंग है, तो इसका सही उत्तर जो हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। ऑप्शन ए की ओर जाएँ तो सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस पावर पॉइंट 2016 में किसी स्लाइड को कॉपी करना हो तो शॉर्टकट की क्या होगा? देखिए, अगर आप कोई स्लाइड को कॉपी करना चाहते हैं एम एस पावर पॉइंट में तो उसका जो है शॉर्टकट की क्या होता है, कंट्रोल प्लस डी होता है। तो ऑप्शन बी की ओर जाएँ और इसमें आप किसी स्लाइड का कॉपी कर सकते हैं, किसी स्लाइड का कॉपी कर सकते हैं। तो ये सही है आपका कि option B is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 20, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2016 में कंट्रोल प्लस के शॉर्टकट का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो देखिए, कंट्रोल प्लस के का अगर शॉर्टकट आप यूज कर रहे हैं तो ये जो है आपका, इसका जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा, आ, आपका इसमें हाइपरलिंक के लिए करते हैं। किसके लिए करते हैं? हाइपरलिंक के लिए करते हैं। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही उत्तर, ऑप्शन ए हो जाएगा। Option A is the correct answer. Correct answer क्या होगा? Option correct answer, option A is the correct answer. Option A की ओर जाएं तो सही उत्तर इसका ये हो गया। तो आज का ये 20 क्वेश्चन जो था काफ़ी इंपॉर्टेंट था, आप इसको ध्यानपूर्वक देखें और इस तरह के क्वेश्चन को आप ज़रूर देखें करें। आज का क्लास यहीं पे हम समाप्त करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।